इतनी एक्टिंग करने के बाद भी उस बुड़े ने भाव भी नहीं दिया अबे तुने एक्टिंग थोड़ी ना की ओवर एक्टिंग की है लेकिन वो सब छोड़ यार रात से कुछ खाया नहीं है बहुत भूग लगी है चलना एक प्लेड इटली डोसा खा लेते हैं मेरे जीवन साथी जटा धरा तू ही बोले शंकरा वेद विहारा हरा विश्वेश्वरा शंकरा सीधे घर में घुश गया तुम्हारी स्पीड के लिए ये ब्रेकलिस कार ही सही है अर्चुन मेरे एक मदद करोगे बस एक मुझे सिंगल डिजुट्स पसंद नहीं सो मांगो कर लूँगा अर्जेंटली एक पेट डॉक्टर को लेकर आना है आंटी की तब्या ठीक नहीं है अर्चुन की नहीं पपी की उसे क्या हुआ पता नहीं बहुत वीक लग रहा है अर्जेंटली डॉक्टर को लेकर दो मिनित में डॉक्टर आज आएगा अजाएगा यहां शांती से इडली भी नहीं खा सकता क्या जिन्दगी आ है मुझे अर्जेंटली कीज दे कीज क्यों चाहिए आंटी की ट्रेनिंग किये बिना कहां जा रहा है तो डिंचिक रोजा गाने का कर मार देगी मुझे अगर मैं यहीं रह गया तो गाने सुनकर मरने वल्ला मैं पहला इंसान होंगा कीज दे मुझे अरे नहीं याद एकाम है प्रीज दे गुरुजी अरे जलती दे जलती दे जलती अरे जा रहे है क्या है कि डॉक्र साब प्रिश्णा क्या हुआ अधी रात को ऐसे क्यों चिलना रहे हो क्या बात है अब जल्दी से सर्पंची की घर चलिए उनकी पोती जख्मी हो गई है वो बेहोश पड़ी है क्या हुआ मुझे ठीक से बताओ तो कहां चली गई है ऐसे ड्राती क्यों तो यहां क्यों आयों मैंने सोचा किल की दरा को जोर वो रा जाएगा तो वो यह देखने आया था आया है क्यों मैं चानते हूं कल तुमारे फ्रेंड के साथ तुम भी आये थे कुछे पाहर लेकर चलो ना इतने अंधेरे में गाउं की असली सुन्दरता अंधेरे में दिखाए थी एसा एक फेमस राइचर ने लिखा था वो हमारे गाउं के कुत्तों को नहीं जानता होगा मिलकर काट ल मेरा हाथ पकड़ लो आजाओ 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 नीचा आओ मेरे कंदों पर अधिया रिया डॉक्टर साब आप तो चलिए अंदर बच्चा घूम गया है कावेरी की हालत बहुत जादा खराब है ऐसी हालत उसे छोड़के फिर तो रुकना जरूरी है चोड़ कितनी गहरी और कहां लगी है यह बदा दो मैं दबाई देता हूं कैसे बताओ मैं आपको इसके लिए दबाई दीजिए यह क्रिश्णा से पर चूट कैसे लगी तुम्हारे लिए डॉक्टर के बास गया था वो नहीं आपाई उन्होंने पूछा चूट कितनी गहरी है तो मैंने दिखा दिया आई यू मैट कितना खूण मेहरा है पता है अरे तुम डेंचन मतलो यह तुमेरे साथ द्रोज होते रहता है मुझे डर लगा कि कहीं तुम्हें कुछ न हो जाए इतना डर किसलिए है कोई बात नहीं रिया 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 Hey Brahma How is he doctor? He is in coma We tried our best I am sorry When will he recover? I don't know Maybe it takes a year He needs shock treatment Brahma Mrudham Rao phoned I am going to concert in Hyderabad Brahma Hey Hey Brahma Hey Brahma Listen I am going to marry from Subhalakshmi Hello He is dying He is dying He will die He is in a coma Arjun Brahma Sangeet has everything I will try and see One time Wow Shock treatment Shock treatment Yeah Now start Aunty Brahma Did you see that? Wow amazing Thank you Aunty Wow amazing It looks like I am crying first I am dead I am dead Doctor Wow it is a medical miracle It is a murder Don't do it Doctor I want my coma back I want to be in coma Please doctor I am sorry It is not possible Doctor please coma I am sorry it is not possible Absolutely not possible No way Please doctor please I am sorry it is not possible Absolutely not possible No way Please doctor please Please I feel bad You are too weak You are too young Sometimes I am sorry Don't you think Of course I am so sorry Until I am sorry Then I am sorry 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 Oh my God You are too much I am sorry You are too much Like a doctor I am sorry I am sorry तुम्हें फॉलो किया, पर अब पूरी तरह बदल चुका हूँ, अब मेरा, मेरा फ्यूचर तुम ही हो, मैं, मैं, तुम, एचा क्यों रहे हो, क्यूंकि आज तक इतनी सिंसिरली किसी लड़की से बात ही नहीं की है, कुछ कहना तो है, लेकिन समझ नहीं आता कैसे कहूं, लेकिन एक बात तुपकी है, मेरी जिन्दगी तुम से है, तुम जो चाहो की करूँगा, तुम, तुम, तुम मैं कैसे समझाओं, इस जगह नहीं, शायद किसी रुमांटिक जगह होते तो अच्छी तरह समझा पाता है, तुम पुली स्टेशन, रुमांटिक जगह कहा था ना तुम नहीं, दुन्या में पुली स्टेशन से ज्यादा रुमांटिक जगह हो ही नहीं सकती, कम, hello sir, hello, he's harassing me, I want to register a complaint against him, हैरस मैं तुमने कहा था ना मेरे लिए कुछ भी करोगे जेल जाओ जाता हूँ लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि मेरी जिन्दगी में सिर्फ तुम ही हो खुद देख लो आज के बाद मेरा हाथ किसी लड़की पर पड़े या किसी लड़की का हाथ मुझ पर पड़े इसका हाथ मतलब इसके हाथ के बाद किसी का भी हाथ नहीं पड़ेगा यह यह लास्ट हाथ है यह यही तुम्हारा कैरेक्टर है पेरी बात सुनो सुबलक्षमी है अगर दोबारा किसी को पीटा ना तो मैं तुझे बहुत मारूंगा चल जा इसे ऐसे के जाने दिया बच कर जाएगा कहां इसने सब के सामने मेरी बेशती की है क्रिश्णा यह सब क्या है वह यह दिमाग नहीं देगा हम यह चोड़कर चले जाते हैं कहां जाएंगे जीना मर्ना इसी गाव में वैसे तु यहां क्यों आई है तु घर जा और खाना बनाके लिए ही पैता हुआ है तुम इसारी फिर्मालिटी आप लिए आपक जाए मैं तो चुछे नहीं चाल कीजिए ओके मैं जानती हूं कि तुम कैसे हो इन फाक्ट मुझे खुद से तुम पर भरोसा है उससे बच कर रहना प्लीज उस दिन दुमारे दादा की पिटाही से बच गय हुआ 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 है